नमस्ते, अभिवादन आपका innocent Investor के इस नए वीडियो में। आज की क्लोजिंग जो है सत्रह पाँच सौ पचास की बुरी नहीं है अगर हम कंपेयर करें कल की डाउ की क्लोजिंग को, क्योंकि कल डाउ एकदम बहुत भयंकर रूप से गिरावट दिखाकर बंद हुआ था। जो पिछले दिन की गिरावट थी उससे भी नीचे की क्लोजिंग हमको देखने को मिली थी। ये कोई अच्छा संकेत हमारे लिए था नहीं, लेकिन हमने एक बढ़िया परफॉर्मेंस दिखाई आज। इवन हम पॉजिटिव भी ट्रेड कर रहे थे कुछ समय। सत्रह छः सौ दस का हमने हाई भी मारा, ठीक है, सत्रह छः सौ बीस मैंने आपको रेजिस्टेंस का लेवल बताया था, वहाँ तक हमने हाई भी मारा, लेकिन ऊपर के लेवल से हम फिसले। डाउ फ्यूचर्स की अगर हम बात करें तो वहाँ पर लगभग लगभग 200 पॉइंट की तेजी है। ये तेजी उतनी खास हमको नहीं लगी, क्योंकि यहाँ पर अगर 1% के आसपास की तेजी होती तब हम सत्रह पाँच सौ पचास के ऊपर क्लोज किए होते, तब मुझे बात थोड़ी सी डाइजेस्ट होती। क्लोजिंग हमने स्ट्रांग बनकर दिखाई है, यानी कि अगर बाजार फिसलना चाहती है तो यहाँ से फिसलने के चांसेस उसके पास ज़्यादा रहेंगे अगर हम सिर्फ डाउ को देखें, अमेरिका की बाजार को देखें। I hope आप समझ रहे होंगे हम ज़्यादा स्ट्रांग बनने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि कल वीकली एक्सपायरी है तो वहाँ पर भी हमारे लिए संकेत अलग बन के आएंगे। अलर्ट रहिएगा, क्योंकि आज बाजार एक रेंज बाउंड मोमेंटम दिखा रही थी एक्सपायरी से पहले। ऐसा होने का मतलब है कि एक्सपायरी के दिन एक बड़ा मोमेंटम दे सकती है बाजार। तीन मिनट की कैंडल NIFTY सेटअप पे हमको टारगेट मिला, लेकिन यहाँ पर जो ऑप्शन वाला ट्रेड था वहाँ पर मेरा टारगेट हिट नहीं हुआ। क्यों नहीं हिट हुआ समझाएंगे। सबसे पहले बता देते हैं, NIFTY सेटअप पे हमको पहले सेल साइड का ट्रेड मिला था और यहाँ पर हमको सेल साइड का ट्रेड लेना था। यहाँ पर मोमेंटम आया, याद रखिएगा हम सिर्फ बीस से पच्चीस पॉइंट का खेल खेलते हैं। अगर ये बीस पॉइंट आपको कम लगते हैं तो हज़ार रुपये अगर आपको कम लगते हैं एक लाख के पैसे लगाने पर, एक लाख के ट्रेड पर, तो आप बहुत छोटी सोच में हो, क्योंकि वन परसेंट की वैल्यू बहुत बड़ी होती है। और इसी से रिलेटेड आपसे मैं आज बात भी करना चाहता हूँ, क्योंकि ZEEL पे मुझसे कुछ लोगों ने सवाल पूछा था। मैंने उनको बोला था ZEEL में कुछ भी हो जाए मैं ट्रेड लेने के लिए नहीं खड़ा रहूँगा, क्योंकि वहाँ पर स्पेकुलेशन भयंकर होता है। और आज जब सोनी के साथ उनका टाई अप हो गया तो भाई साहब स्टॉक ही भाग गया पैंतीस चालीस परसेंट। देखो दो बातें मैं आपको बताना चाहता हूँ, इतना तो हमारे पास मतलब पेट भी नहीं है इतना ज़्यादा खा लेने का, प्लस रिटेल इन्वेस्टर उतना कभी पाएगा भी नहीं। अगर कभी पा जाता है गलती से तुक्के से तो उससे छीनने के लिए भी लोग तैयार खड़े रहते हैं, तो थोड़ा सा आपको अलर्ट रहना है। तीन मिनट का ट्रेड NIFTY सेटअप पे कमाल का था और हमारा टारगेट हिट हुआ। दस मिनट का भी ट्रेड बढ़िया था और मैं आपको यहाँ पर चैलेंज कर सकता हूँ, कोई भी टेक्निकल इंडिकेटर हो आपके पास, कोई भी टेक्निकल इंडिकेटर आपको ये तीन कैंडल्स रेड बन जाने के बाद बाई साइड का ट्रेड नहीं दे सकता, नहीं दे सकता, नहीं दे सकता। बहुत प्यार से हमारे सेटअप ने यहाँ पर बाई साइड का ट्रेड दे दिया था, बहुत बढ़िया। आप कैंडल्स को भी देखकर समझ सकते थे कि आपको यहाँ पर बाइंग देखने को मिल सकती है। बढ़िया लेवल दिखाया सत्रह पाँच सौ पचास के सपोर्ट पर और वहाँ से स्टॉक निफ्टी जो है वो भागी और हमको यहाँ पर टारगेट हिट हुआ दस मिनट की कैंडल पे, बहुत ही नीट एंड क्लीन, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं कि तीन मिनट वाले ट्रेड में जो ऑप्शन का ट्रेड हमारा था, देखिए ऑप्शन में आपको कौन सी कॉल खरीदनी थी आपको खुद पता है, मैंने आपको समझाया भी है। यहाँ पर हमें कॉल खरीदना था। ये रेड कैंडल का अगर आपने उपयोग भी किया अच्छे से, यहाँ पर जो ये रेड कैंडल बनी है आपने इसका उपयोग करके अगर कॉल को खरीदा, अगर आप एक सौ पच्चीस के आसपास खरीदे तब तो आपका टारगेट हिट हो गया, लेकिन मैं इस कॉल को एक सौ तीस पे ही खरीद लिया और मेरा टारगेट एक सौ था, ठीक है, 145 मैं यहाँ पर पंद्रह रुपये लेना चाहता था, जो कि थोड़ा सा मैं ग्रीडी हो गया था क्योंकि पिछले दिनों में बड़ा मोमेंटम दिखा रही थी बाजार। और ये सबके साथ होगा दोस्त, ये सबके साथ होगा। मैं यहाँ पर 145 का टारगेट सेट करके बैठा था, नहीं हुआ। रिवर्सल पे मुझे कॉस्ट पर एग्जिट कर जाना था, लेकिन मैं यहाँ पर आ ही नहीं पाया, तुरंत ही रिवर्सल आ गया और मैं दूसरे ट्रेड्स को हैंडल कर रहा था। यहाँ पर मेरा ये स्टॉप लॉस हिट कर दिया। कोई बात नहीं, चलता है, ये सब चीज़ें चलती हैं। हम आपको इतना बताना चाहते हैं कि हमारे ट्रेड लेने के बाद इवन वर्स्ट केस कंडीशन में भी आपको इसने आठ परसेंट का मोमेंटम दिया था, जो कि मैंने बोला है कि जिनको अर्ली प्रॉफिट बुक करना हो, छोटे प्रॉफिट से खुश रहना हो, आठ परसेंट का मोमेंटम बड़ा मोमेंटम है दोस्त। ऑप्शन में आठ परसेंट बहुत होता है, स्टॉक से पाँच गुना ज़्यादा आपको यहाँ पर मोमेंटम चाहिए होता है। इतना मैं आपको कह रहा हूँ, पाँच गुना ज़्यादा मिल जाए एग्जिट कर जाइए, क्योंकि मार्जिन काफ़ी ज़्यादा, काफ़ी कम लगता है यहाँ पर। ऑप्शंस में आपको पता है कि मात्र सौ रुपये में, एक सौ बीस रुपये में, अगर एक सौ तीस रुपये में आप कोई स्टॉक खरीद रहे हो, एक ऑप्शन आकर खरीद रहे हो तो छः सात हज़ार रुपये लग रहे हैं। छः सात हज़ार पे अगर आपने आठ परसेंट कमा लिया तो पाँच सौ रुपये से ज़्यादा की कमाई हो गई। मैं सौ रुपये ब्रोकरेज भी जोड़ देता हूँ, चार सौ की कमाई है, जो कि काफ़ी बड़ी मानी जाती है। और मैंने आपको रिकमेंड भी किया हुआ है कि आप सिर्फ छः और दस हज़ार रुपये से ट्रेड मत कीजिए। अगर आप रिकमेंडेशन पे चलते हो तो आपको मिनिमम पच्चीस से तीस हज़ार रखना चाहिए। जैसे कि ये जो गिरावट आए मैं यहाँ पर नहीं ऐड किया, मैं यहीं पर टोटल क्वांटिटी ले लिया था, कॉन्फिडेंस थोड़ा सा ज़्यादा था तीन मिनट के सेटअप पे, और इसी कारण मैंने यहाँ पर ट्रेड बड़ी क्वांटिटी में लिया, जबकि मेरा यहाँ पर स्टॉप लॉस हिट हुआ। दूसरे वाले ट्रेड में बता देते हैं जो सत्रह छः सौ की कॉल थी, यहाँ पर हमारा ये पुट था, याद रखिएगा ये थी सत्रह पाँच सौ की पुट, और यहाँ पर सत्रह छः सौ का कॉल लेना था। क्यों? क्योंकि दस मिनट की कैंडल पे हमको क्या मिला था, बाई साइड का ट्रेड। और जैसा कि मैंने आपको बोला दस मिनट की कैंडल पे कोई यहाँ पर आपको बाई साइड का ट्रेड नहीं दिला सकता था, और बड़े प्यार से हमको मिला। और यहाँ पर आप देखिए कितना प्यारा टारगेट हिट हुआ। यहाँ पर हमको कॉल खरीदनी थी, यहाँ पर हमारा जो टारगेट था डेढ़ सौ रुपये का उसने हिट किया, और एक भाई बार नहीं दोबारा भी हिट किया। यहाँ पर भी मैं थोड़ा सा बड़ा ही टारगेट लगाया था, आपको बता दूँ, लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पर टारगेट हिट हुआ, बिना किसी दिक्कत के हिट हुआ। तो आज तीन टारगेट हिट हुए। ऑप्शंस और फ्यूचर्स में अगर आपको ट्रेड करना तो दो बातें याद रखिएगा। फ्यूचर्स में ट्रेड करने के लिए आपको इंडेक्स में एक लाख, एक लाख दस हज़ार के आसपास की मार्जिन की रिक्वायरमेंट होगी। ऑप्शंस में ट्रेड करने के लिए मार्जिन की रिक्वायरमेंट मात्र दस हज़ार के आसपास है, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करता हूँ पच्चीस हज़ार आपके खाते में होना चाहिए, तभी आप ट्रेड कीजिएगा। NIFTY ट्रेडर सेटअप ज्वाइन करना हो तो आप वेबसाइट के माध्यम से ज्वाइन कर सकते हो हमारे साथ ट्रेड करने के लिए। ZEEL आज मोमेंटम बहुत बड़ा आया है। आज यहाँ पर फिर से मैंने न्यूज़ कवर की है भाई, सोनी के साथ इनका टाई अप हो गया और मोमेंटम आ रहा है। अब कुछ लोगों ने दिल तोड़ने वाली बात कही और मुझे सच में अच्छा भी नहीं लगता। मुझसे जेन्युइनली लोगों ने पूछा था कि मेरे पास स्टॉक पड़ा हुआ है, क्या करें। मैंने कहा कि देखो मैं आपको यहाँ पर कोई सजेशन तो दे नहीं सकता, लेकिन मेरे पास होता तो मैं सेल कर देता, मैंने यही बोला था, ठीक है। और ये जिस बंदे को मैंने बोला था उसके पास ठीक ठाक क्वांटिटी थी और उसने मेरी इस बात को मान करके सेल कर दिया, ठीक है। उसके पास स्टॉक पहले से था, ठीक। एक समय मैंने इस स्टॉक को रिकमेंड भी किया था आपको स्विंग ट्रेडिंग के लिए, अगर आपको याद हो तो। बाकी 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 उन्होंने मेरे कहने पे लिया नहीं था, लेकिन मेरे कहने पे बेच दिया, तो आज वो काफ़ी चिल्ला रहे थे हमारे ऊपर, चलिए कोई बात नहीं, आप नहीं चिल्लाओगे तो कौन चिल्लाएगा। तो भाई हम आपको सिंपली बता देते हैं दोस्त, मुझे नहीं पता था झुनझुना बजाने वाले की तरह कि यहाँ पर सोनी के साथ टाई अप हो जाएगा तो हम क्या कर सकते हैं। मैं अपनी गलती एक्सेप्ट करता हूँ, आपको भी एक जिम्मेदारी इस बाजार में लेनी पड़ेगी दोस्त की कोई आपका सगा नहीं है, ना मैं ना कोई और। आपने मुझसे सलाह मांगी, जो मैं करता मैंने वही आपको सलाह दी, और ऐसा नहीं है कि मैं यहाँ पर आपको गलत सलाह दे रहा था कि मैं ऐसा नहीं करता। मैंने आपको सिंपली यही कहा था अगर मेरे पास होता तो मैं सेल कर देता इतने बड़े स्पेकुलेटिव मोमेंटम के बाद, मैं रुकता नहीं यहाँ पर, ठीक है। एक बार आप जरा उनके बारे में भी सोच लीजिए जो यहाँ पर शॉर्ट पोजीशन लेकर बैठे हैं, उनके साथ क्या तबाही हो रही है आप कभी फील कर पाओगे, कभी सोच पाओगे? तो सोचिए कि जो आपके पक्ष में हो गया, अगर वही कभी आपके विपक्ष में हो गया तो आप क्या करोगे दोस्त? आपका स्टॉक अगर सत्तर परसेंट गिर गया पाँच दिन के अंदर तो क्या करोगे? पहली चीज़ तो आपके वहाँ पर जो रिस्क पर ट्रेड था वो काफ़ी बड़ा था, इसलिए मैंने वो काम आपको बोला था। बाकी आप अपने हिसाब से हैंडल किया कीजिए। जो भी हमसे सवाल पूछते हैं मैं अपना कारण आपको बताता हूँ कि मैं क्या करूँगा, आप अपना डिसीजन लेने के लिए बिल्कुल स्वतंत्र हैं। और दूसरी बात रही, इतने बड़े मोमेंटम के लिए ना हमको रेडी रहना चाहिए ना हम सब एलिजिबल हैं दोस्त। ये तीस और चालीस परसेंट का मोमेंटम, इवन दस परसेंट का भी मोमेंटम बहुत बड़ी बात होती है हम लोगों के लिए। हम चार से छः परसेंट वाले हैं, मुझसे गलती हुई, अगर आपको ऐसा लगता है तो माफ़ कर दीजिएगा। बाकी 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 मैं आपसे रिक्वेस्ट सिर्फ इतनी करूँगा कि इस बाज़ार में जिम्मेदारी लेना सीखिए, और ये भी सोच लीजिएगा कि यही अगर अगेंस्ट में आपके हो गया होता तब आप क्या करते। क्या आप इस संभावना से इनकार कर सकते हैं? कुछ ऐसा भी हो सकता था जो स्टॉक तीस परसेंट भाग सकता है वही तीस परसेंट गिर भी सकता है। गिरने पे हो सकता है आप इतना बड़ा थैंक यू मैसेज ना भेज जो आप यहाँ पर कर रहे हो। चलिए कोई बात नहीं, मैंने ये डिस्कशन करके आपको सिर्फ ये बात बताई है कि भाई मुझे गलत होने से कोई डर नहीं लगता। इस बाजार में हूँ तो गलत तो होता रहूँगा, रोज़ गलत होऊंगा, दस बार गलत होऊंगा। आप अगर इंट्राडे वाली वीडियोज़ को देखते होगे, मैं वहाँ पर आपसे क्या बोलता रहता हूँ कि भैया मेरा स्टॉप लॉस हिट हुआ, ये, ये है मेरी गलती। जबकि कोई जनरली ऐसा करता नहीं, क्योंकि उनको सबको अपना प्रोडक्ट सिर्फ बेचना है। लेकिन मेरा सिर्फ मेन मकसद यही है कि आप बाजार की सच्चाई को जानो, चाहे कुछ लो चाहे नहीं, सीखते चलो, बाजार की सच्चाई को पकड़ते चलो। L I C housing finance बहुत बढ़िया मोमेंटम यहाँ पर भी आया आज, छः और सात परसेंट का मोमेंटम यहाँ पर देखने को मिला। दिल खुश हुआ, चार सौ का जो सपोर्ट था इसने वहाँ पर सम्मान दिया और उसके बाद स्विंग ट्रेड के लिए यहाँ पर इसने हमको बड़ा मोमेंटम दिखाया। BPCL भी अब रिवर्सल के संकेत दिखा रहा है, लेकिन वॉल्यूम आज पॉजिटिव साइड का कम था। ये थोड़ा सा अच्छी, थोड़ी सी अच्छी बात नहीं लगी। देखते हैं अगर आगे वॉल्यूम बढ़ता है तो यहाँ पर से मोमेंटम हमको देखने को मिल सकता है। सोना आप लोगों को खरीदने के लिए बोला था छियालीस हज़ार पे, लगभग लगभग सवा परसेंट मजबूत है सोना। तो कैसा लगा? आप कहोगे कि यार सवा परसेंट पे आ जाते हैं बात बताने, चालीस परसेंट वाली बात गलत बता जाते हैं। कोई बात नहीं दोस्त, जिस दिन चालीस परसेंट आपके खिलाफ हो गया ना उस दिन समझ में आ जाएगा मैं क्या कहता था। थोड़ा स्टेबिलिटी लाइए ज़िंदगी में। और जितने भी लोग सवाल पूछे हैं ZEEL पर, वो जाकर पुरानी वीडियो देख लेंगे, ZEEL वाली, उनको बातें समझ में आ जाएंगी। कभी-कभी दिल से बुरा लग जाता है। अब सोचो तीस परसेंट वाले लोग भी जिंदा हैं इस बाज़ार में, सोच कर देखिए एक बार।
इंडेक्सेस की बात करेंगे तो आज निफ्टी नेगेटिव थी, मिड कैप इंडेक्स ZEEL के कारण आग लगा रहा था, गोदरेज प्रॉपर्टीज़ के कारण आग लगा रहा था। ये दोनों ने मिल करके पूरे इंडेक्स को ताबड़तोड़ पौने तीन परसेंट ऊपर क्लोजिंग दिलाई है, दिल खुश हो गया। Balkrishna, Apollo tyre, India bull housing, ये सब स्टॉक्स पाँच पाँच परसेंट मजबूत थे। गिरावट भी यहाँ पर तगड़ी थी आइडिया जैसे स्टॉक में, Chola finance, M F S L, Concor, M G L, ये सब स्टॉक्स भी एक एक परसेंट गिरे थे, लेकिन ये इंडेक्स पौने तीन परसेंट ऊपर क्लोजिंग दिया है दमदार। निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी में डी एल एफ बारह परसेंट भागा, एन एम डी सी पाँच परसेंट, मुथूट फाइनेंस पाँच परसेंट, मैकडावल चार परसेंट, एबॉट इंडिया साढ़े तीन परसेंट भागा। गिरावट में Adani transmission, Indigo, I G L, Godrej consumer product और अदानी एंटरप्राइजेस थे। निफ्टी फिफ्टी में गिरावट वाले स्टॉक्स थे Nestle, H D F C, I C I C I bank, O N G C, H D F C bank, सवा सवा परसेंट यहाँ पर लगभग लगभग कमजोरी थी। Coal India, Tech Mahindra, Hindalco, Tata Motors और महिंद्रा एंड महिंद्रा थे टॉप गेनर्स। TATA MOTORS को यहाँ पर देखकर खुशी मिली, दिल को सुकून मिला। काफ़ी लोग यहाँ पर भी सवाल पूछते हैं। निफ्टी बैंक आज नेगेटिव था, किसके कारण? आपके प्यारे दुलारे एच डी एफ सी बैंक और आई सी आई सी आई बैंक के कारण। इवन कोटक महिंद्रा बैंक भी एक परसेंट नीचे था। तो सोचिए जब ये बड़े-बड़े और दिग्गज बैंक डाउन होंगे तो इंडेक्स पॉजिटिव कैसे हो सकता है। इसी कारण ये इंडेक्स पौने एक परसेंट नीचे क्लोज किया है। R B L bank, Federal bank, Bandhan bank, IndusInd bank, state bank, ये सब मजबूत थे, उसके बावजूद भी इंडेक्स नेगेटिव है। तो किस कारण? वेटेज के कारण, क्योंकि वेटेज वाले स्टॉक्स तो नेगेटिव थे। भागने वाले स्टॉक्स थे फाइनेंशियल सर्विसेज में Muthoot finance, Shriram transport, Piramal enterprises, P F C और एस बी आई लाइफ। गिरने में Chola finance, H D F C, I C I C I, H D F C bank, Kotak Mahindra bank, ये सब गिरे थे आज, थोड़ा ही सही लेकिन गिरे और पूरे इंडेक्स को तोड़ दिए। तो ओवरऑल सिनारियो में आज बाजार के लिए दिन अच्छा था अगर हम कल अमेरिका से कंपेयर करें, लेकिन कल हमारा दिन थोड़ा सा बुरा हो सकता है अगर अमेरिका से हमारे लिए पॉजिटिव संकेत नहीं आए अब, क्योंकि अमेरिका हमारा टेस्ट ले रहा है और अमेरिका के टेस्ट में हमें अभी तक पास होते हुए दिखाई दिए, हमने रिजिडिटी दिखाई है, हमने ताकत दिखाई है, लेकिन अभी भी अगर अमेरिका कमज़ोर हुआ, तैंतीस आठ सौ, तैंतीस सात सौ इधर फिसला अगर डाउ, तो हमारे लिए ये बिल्कुल अच्छा संकेत होगा नहीं। और इस बार की जो गिरावट होगी वहाँ पर रिकवरी के संकेत इतने जल्दी आने के थोड़े से कम रहेंगे, अलर्ट रहिएगा थोड़ा सा, यही मैं आपको वार्निंग दे रहा हूँ एक्सपायरी से पहले। बाकी ट्रेड करते रहिए, चालीस परसेंट भी पकड़ते रहिए आप। और हाँ, एक चीज़ याद रखना दोस्त, अगर कोई चीज़ ज्वाइन कर रहे हो ना, तो अगर कहीं एक परसेंट भी कहीं पर भी संदेह रहा करे कि नहीं यार ज्वाइन करें ना करें, ऐसा करें वैसा करें, तो मत ज्वाइन किया कीजिए। आप चीज़ों को देखिए, समझिए, एक दिन दो चार दिन और परख लीजिए, ठोक बजाकर चीज़ों को चेक कर लीजिए और जब डिसीजन ले लीजिए ज्वाइन करने, तो जो भी आपको सेटअप प्रोवाइड किया जा रहा है उसको रिलीजियसली फॉलो करके देखिए, क्योंकि अगर मैं उस पर ट्रेड कर रहा हूँ, लगातार कर रहा हूँ, परफॉर्मेंस तो मैं आपके साथ शेयर करता ही रहता हूँ, तो चीज़ें आपके फेवर में होंगी ही। अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे फिर से। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, कोई सवाल सुझाव नीचे बताना। हम मिलते हैं फिर से, नमस्कार।